है। हम लोग ग्रंथ ग्रंथकार इस एपिसोड में, चौथे एपिसोड में आपका स्वागत करते हैं। यहाँ प्रमुख गीतिकाव्य एवं लेखकों की चर्चा हम लोग करेंगे। हम महाकाव्य पढ़ चुके हैं, नाटकों को पढ़ चुके हैं और गद्य काव्य को पढ़ चुके हैं। अब इस एपिसोड में हम लोग गीत काव्य को पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं कौन कौन से ऐसे कवि हैं जिन लोगों ने गीत काव्य या खंड काव्य लिखा। ठीक है, जो गाए जा सकें वो गीत काव्य हैं। तो देखिए, सबसे पहले गीत काव्य के रूप में ऋतुसंहार हमें मिलता है कालिदास का। क्योंकि कालिदास के पहले के जो कवि हैं वाल्मीकि हैं और व्यास हैं और भास इत्यादि हैं। तो भास का नाटक तो मिलता है, वाल्मीकि का वाल्मीकि रामायण मिलता है, व्यास का महाभारत और अठारह पुराण मिलते हैं, लेकिन हमें कालिदास ऐसे कवि हैं जिन्होंने षड ऋतुओं को लेकर के सबसे पहले ऋतु संहार लिखा। तो यदि आपसे कभी ये पूछें कि गीत काव्यकार, प्रथम गीत काव्यकार, तो आपको कालिदास को कहना चाहिए, क्योंकि कालिदास के पहले का ऐसा कोई कवि नहीं है जिन्होंने खंडकाव्य या गीत काव्य की परंपरा प्रारंभ की हो। तो ऐसा कह सकते हैं कि प्रथम खंड काव्यकार भी कालिदास हैं और प्रथम गीत काव्यकार भी कालिदास हैं। पर ध्यान रखिएगा, प्रथम नाटककार कालिदास नहीं है, क्योंकि भास पहले नाटककार हैं। कालिदास के पहले भास ने नाटक लिखने की परंपरा शुरू कर दी थी और लगभग तेरह नाटक उनके माने जाते हैं। तो तेरह नाटकों के नाटककार भास हैं। तो प्रथम नाटककार पूछे तो भास की नाम आएगा, और यदि प्रथम गीत काव्यकार या खंड काव्यकार कहें तो हम मेघदूत को याद रखें, ऋतुसंहार को याद रखें। ऋतुसंहार गेयात्मक काव्य से हम गीत काव्य कह सकते हैं, और मेघदूत को आप खंड काव्य कहिए और गीत काव्य भी कहिए, दूत काव्य कहिए, संदेश काव्य कहिए। तो चाहे खंड काव्य कहें, चाहे हम गीत काव्य कहें, और चाहे संदेश काव्य कहें ना, चाहे दूत काव्य कहें, ये सब काव्य का देखिए वास्तव यहाँ काव्य लिखना है। मेरा मतलब सिर्फ ये है कि आप ये देखिए, मेघदूत में दूत बनाकर भेजा गया है, मेघदूत में संदेश दिया गया है यक्ष के द्वारा अपनी यक्षिणी को, इसलिए इसे हम संदेश काव्य भी कह सकते हैं, दूत काव्य भी कह सकते हैं। गाने योग्य है, सारे मंदाक्रांता छंद में लिखा गया है कालिदास का मेघदूत, तो इसलिए हम इसको गीत काव्य भी कह सकते हैं। और खंड काव्य तो ये है ही, इसमें तो कोई संदेह है ही नहीं। खंड काव्य की परिभाषा में मेघदूत का उदाहरण ही दिया है विश्वनाथ ने अपने साहित्य दर्पण में। तो हाँ, तो एक देशानुकारी होने से एक खंड काव्य तो है ही, पर आप खंड काव्य, गीत काव्य, संदेश काव्य, दूत काव्य सब कुछ कालिदास के मेघदूत को कह सकते हैं। इसका नायक यक्ष है और अपनी नायिका यक्षिणी है, और मेघ के द्वारा यह संदेश भेजता है। इसीलिए जिस काव्य में मेघदूत है, मेघ मेघदूत है, यानी यक्ष का दूत बनकर के वो यक्षिणी को संदेशा कहने जाता है, ऐसा काव्य मेघदूत है। तो ऋतुसंहार और मेघदूत ये दोनों कालिदास की रचनाएं हैं। आगे आएंगे तो नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैराग्य शतक, ये तीनों, अब आप इनको इसमें शतक परंपरा में या मुक्तक परंपरा में कहेंगे, ये मुक्तक ग्रंथ भी कहे जाएंगे। क्या कहे जाएंगे? मुक्तक काव्य। तो मुक्तक काव्य भर्तृहरि ने ये तीनों चीजें लिखी, नीति शतक भी भर्तृहरि का, श्रृंगार शतक भी और वैराग्य शतक भी। इसीलिए तीनों को मिला जुला करके हम शतकत्रय भी कहते हैं। कभी कभी पूछता है शतकत्रय के लेखक, तो भी आपको भर्तृहरि का नाम ही लिखना है ना। मुक्तक काव्यकार कौन है, तो भी भर्तृहरि है। नीति शतक में नीति की बातें हैं, श्रृंगार शतक में श्रृंगारिक बातें हैं, वैराग्य शतक में संसार से मोह माया से दूर रहने की बातें हैं। तो नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैराग्य शतक, ये तीनों शतक शतकत्रय कहे जाते हैं। मुक्तक काव्य की परंपरा में आते हैं। इन्हें हम गाए गेय योग्य है, इसलिए गीत काव्य भी कह सकते हैं। जो भी गाए जाने योग्य है, वैसे तो सारे पद्यों को गाया जा सकता है, पर भर्तृहरि की ये शतक परंपरा, नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैराग्य शतक। अब एक और बड़ी मजेदार बात है, अमरुक शतक। अमर शतकम अमरुक की रचना है, कवि के नाम पर इसका नाम है पड़ गया अमरु शतकम। अमरु शतकम, कवि का नाम ही अमरु है, अमरुक है। तो अमरु ने जो शतक लिखा, शतक में कम से कम सौ श्लोक तो होने ही चाहिए। सौ से दस बीस ज्यादा हो सकते हैं, कम नहीं हो सकते। शतक का मतलब हुआ सौ श्लोकों का संग्रह ना। अब गीत गोविंदम ये जयदेव की रचना है ना। गीत गोविंदम किसकी रचना है? कभी पढ़िएगा, बहुत मजेदार काव्य है। जो लोग गाने के शौकीन हैं उनको गीत गोविंद अवश्य पढ़ना चाहिए। तो इसलिए ब्रह्मा जी के लिए मैं दूं कहूंगा कि ब्रह्मा जी गीत गोविंदम पढ़ें, क्योंकि वो गाते हैं। अब आगे गीत काव्य और लेखकों में आप एक नाम हमेशा याद रखिएगा, पंडित राज जगन्नाथ का। पंडित राज जगन्नाथ ने इतना बढ़िया लिखा है ब्रह्मा जी, गंगा लहरी, जिसको हम पीयूष लहरी भी कहते हैं, गंगा लहरी, अमृत लहरी, सुधा लहरी, लक्ष्मी लहरी, करुणा लहरी, माने लहरी को लहराया है पंडित राज जगन्नाथ ने। हाँ, लेकिन ध्यान रखिएगा सौंदर्य लहरी इनकी रचना नहीं है, शंकराचार्य की। कभी लोग गड़बड़ा जाता है, यदि सोचता है कि जहां लहरी आवे वहां पंडित राज जगन्नाथ लगा दो, तो फिर सौंदर्य लहरी पूछ लेगा और आप पंडित राज जगन्नाथ लगा देंगे, गड़बड़ा जाएगा। सौंदर्य लहरी शंकराचार्य की रचना है। आइए गंगा लहरी में गंगा जी की स्थिति है, अमृत लहरी है, सुधा लहरी है, लक्ष्मी लहरी है, करुणा लहरी है। कौन लहरी है? करुणा लहरी। और सबके लेखक एक ही हैं, पंडित राज जगन्नाथ, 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 जगन्नाथ। पंडितों में राजा के समान जो थे, अर्थात बहुत विद्वान थे, इसलिए उनको पंडित राज उनकी उपाधि है। तो आप देखिए गंगा लहरी को ही पीयूष लहरी कहते हैं। गंगा लहरी, पीयूष लहरी पंडित राज जगन्नाथ की रचना है। अमृत लहरी भी पंडित राज जगन्नाथ की रचना है। सुधा लहरी, लक्ष्मी लहरी, करुणा लहरी। और हर लहरी के बाद आइए आसफ विलास, आसफ विलास, हाँ आनंद, आनंद लहरी किसकी है?
लेकिन आनंद लहरी लहरी और सौंदर्य लहरी शंकर।
हाँ शंकराचार्य की। आनंद लहरी और सौंदर्य लहरी आदि शंकराचार्य की रचना है। तो आसफ विलास पंडित राज जगन्नाथ और जगदाभरणम पंडित राज जगन्नाथ प्राणाभरणम। देखिए यहाँ भी आभरणम, यहाँ भी आभरणम और यहाँ यमुना वर्णनम और भामिनी विलास। पंडित राज जगन्नाथ की चर्चा हो रही है। ध्यान रखिएगा पंडित राज जगन्नाथ का रसगंगाधर भी है, हम यहाँ उसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम गीत काव्य खंड काव्य की परंपरा में चल रहे हैं तो आशफ विलास, जगदाभरणम, प्राणाभरणम, यमुना वर्णनम, भामिनी विलास, ये एक गीत काव्य है। तो पंडित राज जगन्नाथ की ये सारी रचनाएं हैं, आप इनको देख लीजिएगा। आसफ विलास भी पंडित राज जगन्नाथ लिखते हैं, जगदाभरणम भी पंडित राज जगन्नाथ लिखते हैं, प्राणाभरणम भी पंडित राज जगन्नाथ की है, यमुना वर्णनम पंडित राज जगन्नाथ की है, भामिनी विलास ये ग्रंथ बहुत पूछा जाता है, भामिनी विलास जो गीत काव्य है ये भी किसका है?
गमिष्यत् भविष्यत् सुप्रभात।
तो ये पंडित राज जगन्नाथ की सारी रचनाएं आपने देखा। और अब देखिए गीत काव्य लेखक में कुछ गाथा सप्तशती, ये हाल की रचना है, महाकवि हाल। चौर पंचाशिका बिल्हण की रचना है, आर्या सप्तशती ये गोवर्धनाचार्य की रचना है, और चाणक्य शतकम ये चाणक्य की रचना है। चाणक्य नीति भी चाणक्य की लिखी हुई है, चाणक्य शतकम चाणक्य का, आर्या सप्तशती गोवर्धनाचार्य का, चौर पंचाशिका बिल्हण का, गाथा सप्तशती महाकवि हाल का। यह भी बहुत बार पूछता है क्या हाल चाल है गाथा सप्तशती में। देखिए महाकवि हाल, बिल्हण, चौर पंचाशिका, गोवर्धनाचार्य, आर्या सप्तशती, चाणक्य शतकम। आइए घट कर्पर कालिदास के साथ इनका नाम आया है, नौ रत्नों में नाम लिया गया घट कर्पर का। और ये घट कर्पर काव्यम, कवियों के नाम पर भी काव्य का नाम पड़ता है, जैसे भट्टी काव्यम, भट्टी ने लिखा इसलिए भट्टी काव्यम। रावण वध है उनका ग्रंथ, लेकिन उनको भट्टी काव्य भी कहते हैं। शिशुपाल वध को माघ काव्य भी कहते हैं, किरातार्जुन को भारवि काव्य कह देते हैं। कवि के नाम पर भी तो घट कर्पर का काव्य था, इसलिए घट कर्पर काव्यम इसको कहते हैं। नीतिसार भी घट कर्पर का है। और चंडी शतकम देखिए, हमने कहा था ना कि बाण भट्ट की, तो कादम्बरी आपने पढ़ा था और हर्षचरित आपने पढ़ा था। हर्षचरित आख्यायिका है, कादम्बरी कथा है। इसके बाद दो नाटक आपने पढ़े, पार्वती प्रणय और मुकुट ताड़िकम। बाणभट्ट का जब हम नाटक पढ़ा रहे थे। और इस एपिसोड में चंडी शतकम में जहां नीति शतक की चर्चा हो रही है, जहां श्रृंगार शतक की चर्चा हो रही है, जहां वैराग्य शतक की चर्चा हो रही है, जहां मृग शतक की चर्चा हो रही है, और वहीं चंडी शतक की चर्चा करना है, बाणभट्ट का चंडी शतक। ध्यान रखिएगा, सूर्य शतक ये मयूर भट्ट की रचना है। मयूर भट्ट बाणभट्ट के कौन है? साले हैं। और ये कौन है? ये जीजा हैं, ऐसा मिलता है, ये जीजा जी हैं और ये, हाँ, ये साले जी हैं। तो ध्यान रखिएगा, इन्होंने भी सूर्य शतकम लिखा। क्या लिखा? भल्लट शतकम भल्लट का है, भल्लट कवि होने के नाम पर भल्लट शतकम हो गया। जैसे यहाँ देखिए घटकर्पर के नाम पर घटकर्पर काव्य हो गया, ऐसे भल्लट शतकम किसका है? तो भल्लट का कवि का नाम उसमें खुद लिखा है, भल्लट शतकम। सूर्य शतकम बहुत पूछता है, मयूर भट्ट की रचना है। सूर्य शतकम किसकी है? हाँ, तो कुछ रचनाएं आपको हमेशा याद रखनी चाहिए, कभी नहीं भूलना चाहिए। आइए वक्रोक्ति पंचाशिका रत्नाकर की रचना है। वक्रोक्ति पंचाशिका, देवी शतकम, जिस आनंदवर्धन के लिए आप प्रसिद्ध हैं, कौन कौन सा ग्रंथ प्रसिद्ध है? ध्वन्यालोक। तो जिसने ध्वन्यालोक लिखा उसी आनंदवर्धन ने देवी शतकम भी लिखा। ध्यान रखना, शतकम में सौ होगा, सौ श्लोक। कुट्ठनी मतम ये दामोदर गुप्त का है, ये भी बहुत पूछ लेता है। और बल्लाल शतकम महाकवि बल्लाल का है, महाकवि बल्लाल का बल्लाल शतकम। शतक परंपरा है ये, ये शतक परंपरा कहिए, गीत काव्य परंपरा कहिए, खंड काव्य परंपरा कहिए।
जी।
हाँ, या मुक्तक काव्य परंपरा कहिए तो बल्लाल शतकम बल्लाल का है, कुट्टनी मतम दामोदर गुप्त का है, देवी शतकम आनंदवर्धन का है, वही आनंदवर्धन जिन्होंने ध्वन्यालोक लिखा है, वक्रोक्ति पंचाशिका रत्नाकर। तीस ग्रंथ आपने पढ़ लिए, थर्टी ग्रंथों की चर्चा हमने आपसे कर ली। अब आइए इकतीसवीं चारुचर्या, ये वही क्षेमेंद्र हैं जिस क्षेमेंद्र की रामायण मंजरी है, जिस क्षेमेंद्र की भारत मंजरी है, जिस क्षेमेंद्र के औचित्य विचार चर्चा है। तो आप लाइन से क्षेमेंद्र को ले लीजिए। क्षेमेंद्र चारुचर्या लिखते हैं, सेव सेवकोपदेश लिखते हैं, समय मातृका लिखते हैं, कथा विलास लिखते हैं, दर्प दलन लिखते हैं। ये सारी रचनाएं, ये पूरी स्लाइड क्षेमेंद्र को समर्पित है। महाकवि क्षेमेंद्र, सेव्य सेवकोपदेश क्षेमेंद्र, समय लोक कवि कहे जाते हैं क्षेमेंद्र, कथा विलास क्षेमेंद्र, दर्पदलन क्षेमेंद्र औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। औचित्य विचार चर्चा ये काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है, उसके लेखक हैं। रामायण मंजरी और भारत मंजरी जैसे महाकाव्य के लेखक हैं, जिसमें राम कथा है, एक में महाभारत की कथा है। और देखिए ये बड़े प्रसिद्ध प्रसिद्ध ग्रंथ है, चारुचर्या, सेव सेवकोपदेश, समय मातृका, कथा विलास, दर्प दलन, ये सारी रचनाएं किसकी हैं? क्षेमेंद्र की हैं। क्षेमेंद्र ऐसे कवि हुए। अब देखिए कुछ और कवि, पवन दूत बहुत पूछता है, धोई का है। पवन दूत किसका? नेमि दूत किसका है? विक्रम कवि का। सुख संदेश किसका है? लक्ष्मीदास का। एक परीक्षा में पूछा था कौन सा?
हंस दूत हंस
हंसदूतम किसका है? हंसदूतम किसका है?
वेदांत देशिक का।
हाँ ना, तो वेदांत देशिक की रचना है कौन?
जी।
हंसदूतम। जैसे मेघदूत को देख करके पवनदूत लिखा धोई ने, हंसदूतम कौन है? वेदांत देशिक की रचना है। वेदांत देशिक ने। सुख संदेश किसने लिखा? लक्ष्मीदास ने। नेमिदूतम विक्रम कवि ने।
विक्रम कवि ने।
पवनदूतम धोई कवि ने। हाँ, हंस संदेशम है ना ये ना? हाँ, तो हंस संदेशम है ये। कौन सी रचना है ये? हंस संदेशम। हंस संदेश किसकी है?
जी ये वेदांत देशिक की है यही पूछा था इस बार।
इस बार यही पूछा था, वेदांत देशिक।
आए थे TGT.
दोनों में था।
तो देखिए हंस संदेश ये आपको लिखना है। ये देखिए यहां पर आ गया भृंग संदेश। भृंग संदेश वासुदेव की है। हंस दूतम ये है रूप गोस्वामी का। हंस दूतम किसका है? और चंद्रदूतम विमल कीर्ति का ना। और ये कौन सा अभी रचना जो बता रहे थे, हंस, हंस संदेश किसका है?
हंस संदेश। ये है वेदांत देशिक का।
तो ये भी ध्यान रखिएगा, इस प्रकार की रचनाएं आपसे परीक्षाओं में पूछी जा रही हैं ना। भृंग संदेश, हंसदूत, चंद्रदूत, हंस संदेश, वेदांत देशिक का बयालीसवां नंबर यहाँ देख लीजिए। तो ये सारी रचनाएं हैं जो दूत काव्य से या संदेश काव्य कह लीजिए, दूत काव्य कह लीजिए, शतक काव्य कह लीजिए, इतनी सारी रचनाएं आपने पढ़ी।
तो मित्रों, मैं आपसे ये कहता हूँ, यदि आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा sanskritganga को, ताकि हम लोग मिलियंस में देखें, ताकि दुनिया जान पाए कि sanskrit को प्यार करने वाले इतने लोग हैं। तो आप सब्सक्राइब कर लें ताकि यह परंपरा आपको जब कभी भी यहाँ से कुछ नए वीडियो जाएं, कुछ नए कार्यक्रम आएं, कुछ नई चीज़ें आपको दी जाएं तो आप तक उसकी सूचना मिल जाए। ये कहने की बात नहीं, यदि अच्छा लगा होगा तभी लाइक करिएगा और अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करके बताइएगा, ताकि हम जान पाएं कि हम लोगों के कार्य में कुछ कमियां हैं और उनको सही कर पाएं। तो आज के लिए मित्रों इतना ही, अगले एपिसोड में हम फिर आपसे मिलेंगे, लेकिन तब तक के लिए नमः संस्कृताय।